नमस्कार, आप सभी का स्वागत अभिनंदन हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान का चाहे कोई भी एग्जाम हो, आरएस से लेकर के कांस्टेबल, सीईटी, जो भी राजस्थान की आप एग्जाम दे रहे हो उसमें अगर आपका राजस्थान जीके आता है और उसमें आपको पता ही है राजस्थान का इतिहास, तो राजस्थान की ऐसी कोई भी वैकेंसी नहीं है जिसमें राजस्थान जीके नहीं आता। तो हमें हम बात कर सकते हैं कि राजस्थान का चाहे कोई भी एग्जाम उन सभी के लिए जो ये क्लास होने वाली बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और यहाँ पर इस वीडियो में आज हम बात करेंगे मेवाड़ के इतिहास के बारे में। दोस्तों मेवाड़ के इतिहास से संबंधित हर बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है। ये एक दोस्तों बहुत ही बड़ा टॉपिक है। तो इस टॉपिक से संबंधित राजस्थान की आज तक जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं हुई हैं उन सभी परीक्षाओं में इस टॉपिक से रिलेटेड यानी कि मेवाड़ के इतिहास से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हुए हैं, चाहे आरएस का हो, सब इंस्पेक्टर का हो, पुलिस कांस्टेबल का हो, first grade, second grade, Reet का हो, थर्ड ग्रेड टीचर्स का हो, सीईटी का हो, सीईटी ग्रेजुएशन लेवल का हो, बीएसटीसी, पीटीटी, चाहे कोई भी एग्जाम हुआ, उन सभी एग्जाम में मेवाड़ के इतिहास से टॉपिक से संबंधित जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चनों को आज हम आपके सामने रखने वाले हैं। अगर दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो आपको राजस्थान इतिहास, कला, संस्कृति, ज्योग्राफी, पॉलिटी वगैरह है उन सभी के टाइम टू टाइम आपको मिलते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन को। इस सेशन में दोस्तों आज हम कंप्लीट मेवाड़ के इतिहास को जानेंगे। चाहे वीडियो थोड़ा सा लंबा हो लेकिन आपको एंड तक देखना है और मेवाड़ इतिहास से संबंधित आपका एक भी मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट गारंटी देता हूँ कि आपका एक भी क्वेश्चन है आपका वो गलत नहीं होगा। और यहीं से क्वेश्चन हर बार है वो रिपीट होते हैं, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे लगभग एक सौ इकतीस सॉरी एक सौ सैंतीस प्लस इसमें है वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है जो इस टॉपिक से संबंधित आज तक पूछे गए हैं। और इसी एक सौ सैंतीस के अंदर अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार की व्याख्या दी गई है। तो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो राइट आंसर है उसके नीचे व्याख्या दी गई है। उस व्याख्या में अगर बात करें लगभग चार से पाँच क्वेश्चन है वो हर क्वेश्चन में बन रहे हैं। तो यहाँ पर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर आपने ये एक वीडियो देख लिया है तो आपको मेवाड़ इतिहास से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई दूसरा वीडियो देखने को आपकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज हम मेवाड़ इतिहास के बारे में बात करेंगे, कल हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे जो होगा अपना गुर्जर प्रतिहार के संबंधित में। उसके बाद में मेवाड़ तो हमने पढ़ लिया है, ठीक है, मेवाड़ का हम चल रहा है, मेवाड़ के बाद में गुर्जर है, उसके बाद में मारवाड़ का इतिहास है, बीकानेर का जो भी है वो संपूर्ण हम आपको कवर करवाएंगे। तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन का। सबसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ पर देखिए, और आप रफ कॉपी भी लेकर के आप इसको नोट भी आप आराम से कर सकते हैं। अगर आपको उनकी पीडीएफ चाहिए तो कमेंट बॉक्स में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, वहां पर आप वो जाइए, वहां पर आपको ये मिल जाएगी। हम सबसे पहले क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का कौन सा पूर्व राजवंश शेष जो शैव परंपरा है उनका निर्वहन करता था। शैव परंपरा का मतलब आप समझ सकते हैं शैव धर्म से संबंधित या भगवान शिव से संबंधित। तो कौन सा था तो देख सकते हैं, लैब असिस्टेंट साइंस में क्वेश्चन पूछा था दो हज़ार बाईस में, या दो हज़ार तेईस तक जितने भी एग्जाम उनमें जितने भी क्वेश्चन पूछे वो सारे इसी में वो आपको मिलेंगे। तो राइट आंसर होगा गुहिल वंश। कौन सा दोस्तों? गुहिल वंश। थोड़ा सा हम जल्दी आपको बता देते, ठीक है। जो शैव संप्रदाय है वो भगवान शिव के अवतारों यानी कि स्वरूपों का पूजन है। राजस्थान में मेवाड़ रियासत शैव मत को वो मानने वाला है। मेवाड़ को हारित ऋषि जो पाशुपत संप्रदाय के लकुल इस संप्रदाय से संबंधित है। और प्रमुख इनका जो मंदिर बना हुआ है कहाँ पर दोस्तों बना हुआ, एकनाथ एकलिंगनाथ कैलाशपुरी उदयपुर में बना हुआ, जिसका निर्माण बप्पा रावल मोका जो मोकल था उनके द्वारा जीर्णोद्धार और रावल जो रायमल था उन्होंने इनका वो वर्तमान स्वरूप है वो प्रदान किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, कांस्टेबल एग्जाम 2020 में पूछा है कि गुहिल वंश का पहला शासक कौन था। गुहिल वंश का पहला शासक अगर पूछा जाए तो बप्पा रावल था। और यहाँ पर इनकी आप थोड़ी सी वो व्याख्या आप आराम से देख सकते हैं इस प्रकार वीडियो को एक बार रोक करके। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि किसने मेवाड़ राज्य स्थापित किया था। कांस्टेबल में क्वेश्चन पूछा था मेवाड़ राज्य किसने स्थापित किया था। राइट आंसर होगा बप्पा रावल के द्वारा करवाया गया था। गुहिल वंश का वास्तविक संस्थापक अगर आपसे पूछा जाए तो बप्पा रावल आपको लिखना है। इनको कालभोज और बप्पा के नाम से जाना जाता है। इनकी जो राजधानी थी वो नागदा थी। गुरु का नाम अगर बात करें बप्पा रावल के तो हरित ऋषि था। चित्तौड़गढ़ के मौर्य शासक मानमोरी को सात सौ चौंतीस ईस्वी में इन्होंने हरा करके राज्य यह प्राप्त किया था। इष्ट देव अगर पूछे इनका तो एकलिंग जात एकलिंग इनके इष्ट देव थे। समाधि अगर पूछा जाए इनकी बप्पा रावल की तो कैलाशपुरी में है। सोने का इन्होंने सिक्का 115 ग्रेन का अजमेर से इन्होंने प्राप्त हुआ था, वो इन्होंने चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, जैन में ये क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। ये जैत्र सिंह कौन था दोस्तों? जैत्र सिंह अगर बात करें तो ये मेवाड़ जो शासक थे उनसे ये संबंधित था। जैत्र सिंह मेवाड़ का शासक था, 1213 से 1253 तक ये शासक बना था। जैत्र सिंह ने यहाँ पर देख सकते हैं भूताला के युद्ध में इल्तुतमिश को हराया था दोस्तों। कौन से युद्ध में? भूताला का युद्ध जो हुआ था 1227, यानी कि 1227 में इनका युद्ध हुआ था भूताला का युद्ध। जैत्र सिंह इल्तुतमिश के मध्य जैत्र सिंह ने इल्तुतमिश को हरा दिया था। सेनापति अगर बात करें भूताला के युद्ध में मदन बालक थे। राजधानी नागदा से इन्होंने कहाँ पर बना दी थी? चित्तौड़ में बना दी थी जैत्र सिंह ने। और मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्णकाल जो डॉक्टर जो दशरथ शर्मा उन्होंने किसके समय को कहा है दोस्तों? जैत्र सिंह के समय को कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर कि निम्नलिखित में से कौन सा कालानुक्रमण की दृष्टि से सही सही है। यहाँ पर कौन सा वो सही बताया गया है आपको वो चूज करना है, तो इसका सी ऑप्शन राइट होगा। जैत्र सिंह, तेज सिंह और समर सिंह। ये आपके सबसे पहले जैत्र सिंह, फिर तेज सिंह और फिर समर सिंह यहाँ का शासक बना था। इनकी व्याख्या आप एक बार यहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरा और बादल ने किन की है वो रक्षा की थी? तो ये जैन में क्वेश्चन 2020 में पूछा था, इसका राइट आंसर होगा रानी पद्मिनी जो चित्तौड़ की महारानी थी। यहाँ पर देख सकते हैं चित्तौड़ का जो प्रथम शाखा हुआ था अंतिम आ, अंतिम जो रावल रतन सिंह के समय 18 जनवरी 1303 को चित्तौड़ का अलाउद्दीन खिलजी ने घेरेबंदी की थी और सात माह बाद 26 अगस्त उन तेरह सौ तीन को चित्तौड़ पर उन्होंने अधिकार कर दिया था और उसके बाद में उन्होंने खिजराबाद दुर्ग का वो नाम रख दिया था। यहाँ पर इनकी आप वो जो गोरा जो था वो पद्मिनी का चाचा भी कहलाता है, बादल उनका भाई कहलाता, शहीद हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के लिए बंदी हुई थी वो कौन से वर्ष में हुई थी? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर 1303 में हुआ था, जो अभी हमने पहले पढ़ा रखा कांस्टेबल में क्वेश्चन ये पूछा था। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ का जो रावल रतन सिंह था उस समय और तेरह हमने छब्बीस अगस्त 1303 को रानी पद्मिनी और उनके रानियों के द्वारा जोर किया गया था। और यहाँ पर आप उनका ये देख सकते हैं जो अभी हमने पहले ऊपर भी पढ़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि सारंगपुर का युद्ध है वो कब लड़ा गया था? ये 2022 में क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। सारंगपुर का युद्ध अगर बात करें तो चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में जो जो लड़ा गया था, किन किन के मध्य लड़ा गया, तो यहाँ पर आप इनकी व्याख्या आप एक बार आराम से इजीली तरीके से देख सकते हैं, वीडियो को रोक कर गई, क्योंकि हम आपका इतना फालतू टाइम है वो बर्बाद नहीं करना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से किस रचना में अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया? ये सेकंड ग्रेड में क्वेश्चन पूछा गया है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ख्वाजून उल फुतू, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। व्याख्या आप देख सकते हैं जिनकी रचना किसने की थी दोस्तों, अमीर खुसरो के द्वारा इनकी वो रचना की गई थी। चित्तौड़ का जो नाम है वो खिजर खान के नाम पर खिजराबाद रखा था और पद्मनी जो रानी सॉरी जो रानी पद्मनी थी उन्होंने यहाँ पर है वो जोर कर दिया था 1303 में 26 अगस्त को। यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन खिलजी ने मेवाड़ पर कब आक्रमण किया था? तो आपको पता ही है 1303 में किया था और छब्बीस अट्ठाईस जनवरी 1303 को अलाउद्दीन खिलजी ने जो मेवाड़ पर उन्होंने आक्रमण किया था। चित्तौड़ की पहली शाखा हुई थी इसी समय हुई थी, ठीक है। और अमीर खुसरो ने यहाँ पर एक बुक जो उन्होंने उल्लेख किया था तारीख अलाई और ख्वाजन उल फुतू का उन्होंने उल्लेख किया था। और जो अलाउद्दीन जो विजयी हुआ था यहाँ पर और जो खिजराबाद है वो उन्होंने यहाँ दुर्ग का नाम रखा था और रावल शाखा का यहाँ पर क्या हो गया दोस्तों, अंत हो गया था 1303 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1303 में चित्तौड़ विजय के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ का नया नाम क्या रखा था? अभी हमने ऊपर पढ़ा था खिजराबाद रखा था अपने पुत्र के नाम के आधार पर। ये पीटीआई में क्वेश्चन 2018 में रिपीट हो चुका है, जो कि यहाँ की जो व्याख्या दी गई है वो आप एक बार इसको पढ़ लेना, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सिसोदिया वंश के पुरुष माने जाते हैं? ये एलएसए में दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया था, पुरुष माने जाते हैं, राइट आंसर होगा राणा हमीर, तो ये बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर होगा। और इसको अगर आपसे पूछा जाए विषम घाटी पंचासन किसका उपनाम था, तो जो कीर्ति स्तंभ में लिखा गया है तो वो हमीर देव सिसोदिया का वो प्राचीन नाम था, इनका उपनाम था, वो आप देख लेना। अगला क्वेश्चन है विषम घाटी पंचासन की संज्ञा जो अभी हमने ऊपर पढ़ा है रीड लेवल टू में तेईस जुलाई 2022 को सेकंड शिफ्ट में जो क्वेश्चन है वो पूछा था। विषम घाटी पंचासन अगर बात करें तो राणा हमीर इसको बिल्कुल है वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर देख सकते हैं, इसकी जो व्याख्या आप देख लेना एक बार। ये चौदह क्वेश्चन है कि किस मेवाड़ शासक के समय जावर की खानों में चांदी की वो प्राप्ति हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीट हो चुका है, ये एक सौ के हजार बार क्वेश्चन है वो रिपीट हो चुका है। अगले इसका राइट आंसर होगा राणा जो लाखा था उसके समय इनका चांदी की खाने निकली थी। यहाँ पर इनकी व्याख्या आप देख सकते हैं, जावर में चांदी की खाने।
अगला क्वेश्चन है, वह शासक जो विद्वान योगेश्वर व जो भट्ट विष्णु का वो संरक्षण माना जाता है, बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा मेवाड़ का जो राणा मोकल है, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। व्याख्या यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो को रोक करके। अगला क्वेश्चन है, सारंगपुर जो युद्ध हुआ था चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में किन राज्यों के मध्य हुआ था? इल्तुतमिश और किसके मध्य हुआ था दोस्तों? जो राणा यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका राइट आंसर होगा मेवाड़ और मालवा के मध्य, बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर होगा। और यहाँ पर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि उस व्यक्तित्व का नाम बताइए जो कि अभिनव भारताचार्य के नाम से भी जाना जाता है। अभिनव भारताचार्य आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है। अभिनव भारताचार्य जो है वो महाराणा कुंभा के नाम जो उनको जाना जाता है, जो कि इनको वीणा वादक के नाम से भी जाना जाता है, जो कि व्याख्या यहाँ पर आप इनकी एक बार देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं कि राणा कुंभा की हत्या किसने हत्या हुई थी, यानी कि कहाँ पर हुई थी इसकी यहाँ पर अगर पूछा जाए तो इनकी जो हत्या हुई थी वो कुंभलगढ़ दुर्ग में हुई है। हेडमास्टर में क्वेश्चन पूछा गया था। महाराणा कुंभा जो उनका शासनकाल तेरह चौदह सौ तैंतीस से अड़सठ के मध्य उन्नीस चौदह सौ अड़सठ में उदयकरण जिनको उदा भी कहते हैं, ने कुंभलगढ़ में कुंभा जो महाराणा कुंभा उनकी हत्या कर दी थी कुंभलगढ़ दुर्ग में, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और सर्वाधिक बत्तीस दुर्गों का इन्होंने मारवाड़ में निर्माण करा था। अभिनव भारताचार्य और राणा रासो की उपाधि भी इनको है वो प्राप्त हुई है। अगला क्वेश्चन है उन्नीसवां की चौदह सौ अड़सठ ईस्वी में महाराणा कुंभा की हत्या किसने की थी? ये थर्ड ग्रेड जो यानी रीट का जो मेंस एग्जाम होता है उनके लिए क्वेश्चन ये पूछा गया था, तो उदा ने की थी, जिनको उदय सिंह के नाम से भी जाना जाता है। और जो उदा है इनको मेवाड़ का पितृहंता के नाम से भी जाना जाता है। आप एक कमेंट करके बताइए और मैं अगला वीडियो जो मारवाड़ का लेकर आऊँगा तभी मैं उसमें बता दूंगा। आप बताइए कि मारवाड़ का पितृहंता किसको कहते हैं, ठीक है, तो वो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताना इसी वीडियो में। अगला क्वेश्चन है, जैन विद्वान जो महाराणा कुंभा के दरबार में थे, तो इसका दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा मुनि जो जिनसेद सूर्य, वो इसका करेक्ट आंसर होगा। और व्याख्या यहाँ पर आप इजीली तरीके से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में मेवाड़ मालवा जो युद्ध का तत्कालीन कारण है वो क्या था? इनका जो तत्कालीन कारण था वो क्या था वो आपको बताना है। तो मालवा को महपा पंवार को मेवाड़ को सौंपने से इनको इन्होंने क्या कर दिया था, मना कर दिया था, इनकार कर दिया था, जो कि यहाँ पर हुआ था। और इस युद्ध का क्या कारण था, क्या परिणाम था, क्या इनका हुआ था परिणाम, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो इनका कारण था वो चाचा और मेरा के साथी महपा पंवार को आश्रय देना था। और जो परिणाम इनका हुआ था वो महाराणा कुंभा की इसमें विजय हुई थी। महमूद खिलजी बंदी बनाया जाता है और विजय स्तंभ का निर्माण हुआ था इसी विजय के संदर्भ में। और छः माह बाद कुंभा ने महमूद खिलजी को उन्होंने क्या कर दिया था, रिहा कर दिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि चित्तौड़गढ़ का जो विजय स्तंभ है वो किसके द्वारा बनाया गया था? ये क्वेश्चन आपको पता ही है, एक सौ के पचास बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। और ये अगर बात करें तो राणा कुंभा ने इनका निर्माण कराया था, ठीक है। कितनी लंबाई है, कितनी ऊंचाई है, कौन कौन से इनके लेखक थे, कौन वास्तुकार थे, जो यहाँ पर आपको जानकारी इस बॉक्स में मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए दोस्तों, कि महाराणा कुंभा ने खालिस्तान पर विजय प्राप्त करने के उपलक्ष्य में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। आपको पता ही है कौन से पर करवाई थी, मालवा और गुजरात की सेना पर उन्होंने विजय प्राप्त की, तब यहाँ पर उन्होंने निर्माण करवाया था, जो कि व्याख्या यहाँ पर आप हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि आप वीडियो को रोक करके आराम से पढ़ सकते हैं और मैं अगर इसको पढ़ता हूँ तो थोड़ा आप, अगर आपको पता ही है इतने ज़्यादा क्वेश्चन है, अगर इतने क्वेश्चन सभी क्वेश्चन में हम व्याख्या पढ़ते हैं तो आपको पता ही है कितना आपका टाइम है वो ख़राब होता है। तो आप वीडियो को रोक करके और उसके बाद में पढ़ने के बाद में, लिखने के बाद में आप पुनः वीडियो को स्टार्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ कब बनाया था? थर्ड ग्रेड में क्वेश्चन दो हज़ार तेरह में पूछा है। इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, सारंगपुर के युद्ध के विजय के उपलक्ष्य में उन्होंने करवाया था। यहाँ पर इनकी देख सकते हैं व्याख्या। मालवा के किस सुल्तान को महाराणा कुंभा ने कई बार पराजित किया था? इसका right answer option number A होगा, महमूद खिलजी के द्वारा करवाया था। कांस्टेबल है 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी वास्तुकला का जनक किसको माना जाता है? जैन सिविल डिग्री 2020 में क्वेश्चन पूछा था। राइट आंसर होगा राणा कुंभा के द्वारा। इसका बिल्कुल यह करेक्ट आंसर होगा, वन नाइनर क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ विजय जो है उनके स्तंभ के संदर्भ में अधोलिखित कथनों पर यहाँ पर आपको पढ़ना है। तो यहाँ पर एक बार आप वीडियो को रोक करके पढ़ लेना, उसके बाद इसका आंसर आप देख सकते हैं, इस प्रकार आपको दे देना है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा के शासनकाल में चित्तौड़ का वास्तुकार कौन था? तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर ए होगा मंडल। इसका मंडल, मंडल नहीं है, मंडन है दोस्तों, क्या है? मंडन, मंडल नहीं है, मंडन, यहाँ पर टाइपिंग में मिस्टेक है, मंडन इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कुंभा का इतिहास जो गुजरात के साथ संघर्ष का प्रारंभिक कारण यहाँ पर पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर होगा नागौर का विवाद, ठीक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ कुंभा के द्वारा रचित नहीं है? ये हंड्रेड एंड वन परसेंट हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। इसको आपको याद रखने के लिए यह जो यहाँ पर दिए गए हैं इनके ये आपको याद करने होंगे, तभी ये क्वेश्चन आपको सरल आप इसको कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, सॉरी इकतीस है ना। पंद्रहवीं शताब्दी में महाराणा कुंभा ने मालवा और गुजरात के मुस्लिम शासकों को पराजित करके या करने अपनी विजय को अमर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका निर्माण कराया था? आपको पता ही है विजय स्तंभ का निर्माण कराया था। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। इसकी ऊंचाई, लंबाई, चौड़ाई यहाँ पर आप इनको देख सकते हैं। किस राजपूत शासक को हिंदू सुल्तान के नाम से जाना जाता है? जेल प्रहरी 2017 क्वेश्चन ये पूछा गया था, सॉरी। इसका राइट आंसर होगा महाराणा कुंभा। निम्नलिखित संगीत ग्रंथों में से कौन से ग्रंथ महाराणा कुंभा के द्वारा कृत है? कृत का मतलब है लिखे हुए हैं, तो इसका राइट आंसर आप इसको है वो देख सकते हैं क्वेश्चन। इसका right answer option number C होगा। सी में अगर बात करें ए बी सी, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों है वो महाराणा कुंभा के द्वारा रचित ग्रंथ है।
महाराणा कुंभा को निम्नांकित वाद्य यंत्रों में से किस में दक्षता हासिल थी? तो वो किसमें थे? वीणा वादक में, है ना। वीणा वादक में वो दोस्तों क्या थे? प्रवीण थे। प्रवीण का मतलब है होशियार। यहाँ पर इसकी व्याख्या आप एक बार देख सकते हैं पूरी। आ, अगला क्वेश्चन है कि नृत्य रत्न कोश की रचना है वो किसने की थी? इसका राइट आंसर होगा महाराणा कुंभा ने की थी, है ना। पाठ्य रत्न कोश, नृत्य रत्न कोश, गीत रत्न कोश, वाद्य रत्न कोश, रत रत्न कोश, वो सारी। चंपानेर की संधि किस राज्यों के मध्य हुई थी? तो ये वुमन में क्वेश्चन पूछा था, वुमन सुपरवाइजर ने महिला सुपरवाइजर नॉन टीएसपी में क्वेश्चन पूछा था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर मालवा और गुजरात ए ऑप्शन। कब हुई थी यहाँ पर आप इसका देख सकते हैं, क्या कारण था, क्या शर्तें थी, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कौन विजय हुआ था। महाराणा कुंभा के द्वारा रचित संगीत राज कितने भागों में विभक्त थी, विभाजित थी? तो आपको पता ही है ये पांच भागों में वो विभाजित थी। कौन कौन से थे पांच भाग, यहाँ पर वो भी है वो लिखे हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा के द्वारा लिखित कौन सी कृतियां हैं नीचे दिए गए कोट का उपयोग करते हुए सही दर्शाई गई हैं? तो यहाँ पर ए ऑप्शन इसका करेक्ट है, ए और दो, यानी सुधा प्रमोद और चंडी शतक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के इतिहास में हिंदू पथ किस शासक को कहा जाता है? तो आपको पता ही है महाराणा सांगा को कहा जाता है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। एंड अगला जो नेक्स्ट इसका क्वेश्चन है वो है, कुंभा के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है सत्य है? तो ए ऑप्शन इसका है सत्य बताया गया है, यानी कि महाराणा जो कुंभा है वो स्वयं विद्वान नहीं था पर विद्वानों को आश्रय देता था। लेकिन ये क्वेश्चन है वो सॉरी इनका ये जो ऑप्शन है वो गलत है, तो ये ए ऑप्शन इसका राइट आंसर बैठेगा, इन्होंने गलत पूछा है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? महाराणा सांगा ने, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बयाना युद्ध, जो पंद्रह सौ यहाँ पर आप देख सकते हैं नौ में, पंद्रह सौ नौ में महाराणा जो संग्राम सिंह था, यानी जिसको राणा सांगा के नाम से जाना जाता, मेवाड़ का शासक बना था। पंद्रह सौ सतहत्तर में खातौली का युद्ध जो वर्तमान में कोटा में, पंद्रह सौ अठहत्तर में बाड़ी जो धौलपुर में इब्राहिम लोदी को हराया था, और पंद्रह सौ सत्ताईस को सांगा और बाबर की सेना के मध्य युद्ध होता बयाना भरतपुर का, जिसमें सांगा है वो विजय हो जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बयालीस है, खातौली युद्ध के विषय में निम्नलिखित कथनों पर कौन सा कथन है वो असत्य है? तो आपको पता ही है खातौली का युद्ध मेवाड़ मारवाड़ सीमा पर स्थित सामरिक महत्व का स्थल था। तो ये दोस्तों कथन है वो असत्य था, जो उनकी व्याख्या यहाँ पर आप एक बार देख सकते हैं ये वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खानवा युद्ध में सांगा के घायल होने पर नेतृत्व किसने संभाला था? तो जाला जो अज्जा था उन्होंने संभाला था। जाला अज्जा और जाला सज्जा में आपको फर्क जानना है तो ये व्याख्या आप आराम से इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा सांगा के मृत शरीर का दाह संस्कार किस स्थान पर किया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा मांडलगढ़, जो वर्तमान में अगर बात करें तो भीलवाड़ा जिले में आता है, और व्याख्या यहाँ पर आप देख सकते हैं।
खानवा का युद्ध कब हुआ था आपको पता ही है, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में कौन सा युद्ध है वो नहीं लड़ा, सॉरी कौन महाराणा सांगा के पक्ष में कौन है वो नहीं लड़ा था, एक नहीं लड़ा था जिसका नाम था खानवा के युद्ध में जो सूर्यमल मिश्रण जो बूंदी का एक कवि है, आपको पता ही है। अगला क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध में महाराणा संग्राम सिंह की सेना में कौन शामिल नहीं था? कौन शामिल नहीं था? तो हाकिम खान सूर था वो इसमें शामिल नहीं था, बाकी तीनों हसन खान मेवाती, महमूद लोधी और मालदेव राठौड़ थे। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, खातौली किस स्थान या कौन से जिले में स्थित है? खातौली आपको पता ही है कौन से में दोस्तों। खातौली का युद्ध इब्राहिम लोधी और महाराणा सांगा के बीच में हुआ था जिसमें विजय हुई थी। और खातौली वर्तमान में अगर बात करें तो कोटा जिले में, और यह क्वेश्चन डिलीट हुआ था जेल प्रहरी में। इसका राइट आंसर होगा पीपलोदा कोटा में स्थित है, आपको यह ध्यान में रखना है। किस राजपूत सरदार ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल हो जाने के बाद उनका राज्य चिन्ह धारण करके युद्ध वो जारी रखा था? बिल्कुल इसका right answer option number C होगा झाला अज्जा, है ना, झाला अज्जा और झाला सजा, तो इसका राइट आंसर होगा झाला अज्जा, ठीक है, रूपवास तहसील भरतपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं, कौन से राजपूत सरदार खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में लड़े गए थे? तो इसका जो ये आरपीएससी सेकंड ग्रेड में क्वेश्चन पूछा था, इसका राइट आंसर अगर बात करें तो कौन सा बैठता है? राजा भारमल ईडर और वीरमदेव मेड़तिया, दोनों इसका ए और ए और बी इसका राइट होगा, तो इसीलिए इसका right answer option number A होगा, एक और दो, यानी राजा भारमल ईडर का था और वीरमदेव मेड़तिया, ये दोनों इसमें शामिल थे। यहाँ मेवाड़ का जो सिंहासन है उसके ऊपर महाराणा सांगा का जो राज्याभिषेक हुआ था वो कब हुआ था? तो पंद्रह सौ नौ में इनका राज्याभिषेक हुआ था, पंद्रह सौ अट्ठाईस तक ही इन्होंने शासन किया था। नेक्स्ट कौन सा है? वैश्वीकरण के संदर्भ में शिक्षा के बदलते उद्देश्य। पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ अट्ठाईस तक उन्होंने शासन किया था। चौदह मई पंद्रह सौ नौ को राज्याभिषेक हुआ था। इनको हिंदू पद के नाम से जाना जाता है। कर्नल जेम्स टोड ने इनको है वो सिपाही का अंश कहा गया है, कहा गया है इनको, ठीक है। खातौली का युद्ध पंद्रह सौ सत्रह में हुआ था इब्राहिम लोदी की, जिसमें हार हुई थी। बाड़ी का युद्ध पंद्रह सौ उन्नीस में हुआ था, सांगा की विजय हुई थी। बयाना का युद्ध सोलह जनवरी पंद्रह सौ सत्ताईस को बाबर परास्त हुआ था। खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस को सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को बाबर की उसमें विजय हुई थी। ये आपको ध्यान में रखना है।
राणा सांगा और बाबर के बीच ऐतिहासिक युद्ध कहाँ पर लड़ा गया था? तो आपको पता है खानवा के युद्ध हुआ था, वो इसका राइट आंसर होगा भरतपुर तहसील रूप रूपवास में भरतपुर में हुआ था। राणा सांगा बाबर के बीच में हुआ था। परिणाम जिसमें बाबर विजय हुआ था, भारत में मुगल वंश शासन करेगा यह पक्का हो गया था। और मोहम्मद लोदी, हसन खान मेवाती, मालदेव, कल्याणमल, पृथ्वीराज, भारमल, रायमल, सलादी तंवर, मेदिनी राय, अखेराज, रतन सिंह, वीरमदेव, झाला अज्जा और सांगा की ये तरफ से वो लड़े गए थे। ये महाराणा सांगा के से आपको इसमें ध्यान में रखना है, ये महाराणा सांगा की तरफ से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा सांगा और बाबर के मध्य खानवा का युद्ध कब हुआ था? आपको पता है ये 1527 में हुआ था और यहाँ पर वह क्या आप इनकी देख लेना। महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को कौन से युद्ध में पराजित किया था, हराया था? आपको पता ही है खातौली के युद्ध में हुआ था। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। महाराणा सांगा की मृत्यु कब हुई थी? आपको पता ही है 1528 में हुई थी, 30 जनवरी 1528 को, और ये 1509 में शासक बने थे मेवाड़ के। पन्ना दाई ने जिसके जीवन को बचा था वो कौन था? इसका right answer option number D होगा, राणा जो उदय सिंह था, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि महाराणा सांगा के द्वारा लड़ी गई निम्नलिखित लड़ाइयों का सही क्रम आपको बताना है। इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी सबसे पहले जो अगर बात करें तो खातौली का युद्ध, गागरोन का, और फिर अगर बात करें सॉरी सबसे पहले खातौली का है, उसके बाद में गागरोन का, और उसके बाद में बयाना के युद्ध हुआ था। अब ये कौन कौन से सन में हुआ था तो यहाँ पर आप देख सकते हैं खातौली का युद्ध 1517 में राणा सांगा इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था, जिसमें महाराणा सांगा वो विजय हुआ था। बाड़ी का युद्ध धौलपुर में आता, वर्तमान में बाड़ी पंद्रह सौ अठारह उन्नीस में युद्ध हुआ था, इब्राहिम लोदी और महाराणा सांगा के मध्य हुआ था, जिसमें राणा सांगा वो विजय हुआ था। गागरोन का युद्ध, गागरोन वर्तमान में झालावाड़ जिले में आता है, 1519 में यहाँ पर युद्ध हुआ था, राणा सांगा और महमूद खिलजी सेकंड के मध्य युद्ध हुआ था, राणा सांगा इसमें विजय हुआ था। नेक्स्ट है बयाना का युद्ध भरतपुर में जो 1527 में हुआ था, फरवरी 1527 में राणा सांगा और बाबर के मध्य हुआ था, जिसमें राणा सांगा वो विजय हुआ था अच्छी तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1572 में मेवाड़ का शासक कौन बना था? 1572 में अगर बात करें तो यहाँ का जो शासक था वो उदय सिंह था, और व्याख्या यहाँ पर आप देख सकते हैं वो किस प्रकार से शासक बना, तो वहाँ यहाँ पर आप इनकी व्याख्या देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अकबर ने चित्तौड़ के दुर्ग पर कब अधिकार किया था? आपको पता ही होगा, इसका राइट आंसर होगा पंद्रह सौ अड़सठ में पच्चीस फरवरी, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। और चित्तौड़ का जो तीसरा शाखा हुआ था वो यहाँ पर आप इनकी व्याख्या भी आराम से देख सकते हैं इजीली तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर के चित्तौड़ पर आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? यानी अकबर ने जब चित्तौड़ पर आक्रमण किया था उस समय वहाँ का जो शासक था वो कौन था? तो यहाँ का शासक था उदय सिंह महाराणा, वो ये था इसका राइट आंसर, और व्याख्या यहाँ पर आप इनकी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह को बचाने या बचाकर अपने पुत्र बलि देने वाली स्वामी भक्त धाई माँ कौन थी? इसका राइट आंसर होगा पन्ना धाई। यहाँ पर इनकी व्याख्या आप एक बार देख लेना।
चित्तौड़ की तीसरी शाखा आपको पता ही है, अभी हमने देखा है जब अकबर ने वहां पर है वो क्या किया था दोस्तों, आक्रमण किया था। इसका राइट आंसर होगा पंद्रह सौ अड़सठ। इसकी ये कौन सी हुई थी, किसने किया था, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। चित्तौड़ के द्वितीय शाखा में किस रानी ने जोर किया था? बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा कर्णावती। तीन मार्च पंद्रह सौ पैंतीस को हुआ था। दूसरा शाखा बहादुर शाह का आक्रमण था, गुजरात के शासक बहादुर शाह ने आक्रमण किया था। केसरिया जो किया था तो वहां का रावत जो बाघ सिंह था, जोहर कर्मावती ने किया था और वहां का शासक है वो विक्रमादित्य था। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप की छतरी कहाँ पर बनी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बांडलोली, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि निम्नलिखित शासकों में से किसने भीलों को अपनी सैन्य व्यवस्था में उच्च स्थान पर नियुक्त किया था? तो महाराणा प्रताप, बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा मेवाड़ का शासक। ये इनकी व्याख्या आप एक बार जरूर सभी क्वेश्चनों को आपको और वीडियो को रोक रोक करके वो देखनी अनिवार्य है। अगर आप ये व्याख्या व्याख्या इनकी नहीं देखते हैं तो आपको समझ में वो कम आएगा और व्याख्या से संबंधित हर बार यहाँ से क्वेश्चन है वो पुटअप होते हैं। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप का दरबारी पंडित कौन था? इसका राइट आंसर होगा चक्रपाणि मिश्र। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो प्लीज, आप सभी से रिक्वेस्ट है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप का जन्म है वो किस वर्ष हुआ था? तो पंद्रह सौ चालीस में, नौ मई पंद्रह सौ चालीस बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और यहाँ से क्वेश्चन है वो किसी भी एग्जाम में ऐसा नहीं है कि उसमें क्वेश्चन नहीं पूछा गया, हर एग्जाम में क्वेश्चन है वो पूछा जाता है। अकबर ने महाराणा प्रताप को समझाने के लिए प्रथम जो संदेशवाहक के रूप में किसको भेजा था? आपको पता ही है, इनको चार इन्होंने भेजा था। तो इसका राइट आंसर होगा option number D Jalal Khan को भेजा था, ठीक है। हल्दी घाटी के युद्ध से पूर्व महाराणा प्रताप से समझौता करने के लिए अकबर ने निम्नलिखित में से किसको भेजा था? बिल्कुल इसका right answer option number D Jalal Khan Korchi जिनको कहते हैं। पहला शिष्टमंडल जलाल खान सितंबर नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह सौ बहत्तर के समय चार इन्होंने भेजा था, ठीक है। प्रताप के शांतिपूर्ण अधीनता स्वीकार करने के लिए अकबर ने अंतिम शिष्टमंडल किसके नेतृत्व में भेजा था? तो किसके नेतृत्व में था? डॉक्टर टोडरमल के नेतृत्व में था, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, अकबर ने दिसंबर पंद्रह पंद्रह सौ तिहत्तर में प्रताप को समझाने के लिए किसे भेजा था? ये चारों बार इनको भेज दिया था, लास्ट जो भेजा था वो टोडरमल को भेजा था। यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह सौ तिहत्तर में, दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर में भेजा था। यहाँ पर शिष्टमंडल के रूप में टोडरमल को उन्होंने भेजा था, जो मामला को रफा दफा करने के लिए, ठीक है, वो हम कह सकते हैं। लेकिन महाराणा प्रताप वो वो नहीं माने थे, अकबर की अधीनता उन्होंने स्वीकार नहीं की थी। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के महाराणा प्रताप के विरुद्ध अंतिम मुगल आक्रमण का नेतृत्व किसने किया था? कॉलेज लेक्चरर्स ये क्वेश्चन पूछा था, इसका राइट आंसर होगा जगन्नाथ, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। पंद्रह सौ अठहत्तर में महाराणा कुंभा पर किसने आक्रमण किया था? पंद्रह सौ अठहत्तर में कुंभलगढ़ पर, सॉरी कुंभलगढ़ पर किसने आक्रमण किया था? तो शाहबाद खान ने, इसका आज राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, इन्होंने किया था शाहबाद खान ने, ठीक है।
मेवाड़ के रक्षक के रूप में निम्नलिखित में से किसे वो स्मरण किया जाता है, याद किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा महाराणा कुंभा, सॉरी महाराणा प्रताप, बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्वान जिसने मुहूर्तमाला ग्रंथ की रचना की थी वह कौन था? इसका राइट आंसर होगा चक्रपाणि मिश्र, बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर होगा। और यहाँ की इनकी जो लीलावती वगैरह पुस्तक है वो यहाँ पर आप इनकी देख सकते हैं। दोस्तों एक आप कमेंट करके बताइए लीलावती जो पुस्तक है उनका जो फारसी भाषा में किसने अनुवाद किया था, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। यह question Rajasthan police sub inspector जो एग्जाम हुआ था 2016 में, यह क्वेश्चन उसमें पूछा गया था। महाराणा प्रताप की जन्म स्थली पूछी गई है तो इसका राइट आंसर होगा कुंभलगढ़। कब जन्म हुआ था, माता पिता का नाम वगैरह अगर पूछा जाए तो यहाँ पर ये आपको व्याख्या आपको देखनी पड़ेगी। महाराणा प्रताप जो सिंह है ना, महाराणा प्रताप सिंह का जन्म है वो किस जिले में हुआ था? तो आपको पता ही है राजसमंद में हुआ था। व्याख्या यहाँ पर देख सकते हैं, चेतक उनके घोड़े का नाम था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप की मृत्यु के समय उनकी आयु क्या थी? मृत्यु हम नहीं कह सकते हैं, जब महाराणा प्रताप शहीद हुए थे, यह कह सकते हैं कि महाराणा प्रताप जब शहीद हुए थे उस समय उनकी जो आयु थी वो सत्तावन वर्ष की थी, जो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने पंद्रह में अपनी नई राजधानी कहाँ पर स्थापित की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये दोस्तों एक चावंड में उन्होंने की थी, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ से बच्चे वो कंफ्यूज हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने किस वर्ष में मेवाड़ राज्य की राजगद्दी संभाली थी, यानी ये राजगद्दी पर कब बैठे थे? इसका राइट आंसर होगा पंद्रह सौ बहत्तर में। इनका राज्याभिषेक महादेव बावड़ी गोगुंदा में बत्तीस वर्ष की उम्र में हुआ था। अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को इन्होंने किया था। कमर पर तलवार रावत कृष्णदास ने इनकी बांधी थी। 81 क्वेश्चन नंबर 81, महाराणा प्रताप ने अपने जीवन सॉरी अपने नवीन राजधानी चावंड में कब स्थापित की थी? बेसिक कंप्यूटर इसमें क्वेश्चन पूछा था, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पंद्रह सौ पिचासी। महाराणा प्रताप ने चावंड को अपनी राजधानी बनाया जो मेवाड़ की राजधानी रहा था, कब तक रहा था दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा सोलह सौ पंद्रह तक ये राजधानी रहा था। बिल्कुल डी ऑप्शन इसका हंड्रेड एंड वन परसेंट इसका बिल्कुल करेक्ट है, वो आंसर डी ऑप्शन है। यहाँ पर आपको निम्नलिखित में से कौन हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के चंदावल दस्ते में शामिल थे, ये आपको यहाँ पर बताना है। ये रीट में क्वेश्चन पूछा था, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी एक दो तीन और पाँच, यानी कि हम ये कह सकते हैं इसका राइट आंसर जो होगा एक दो तीन और पाँच, लेकिन ये दो इसमें नहीं थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पर देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 84, चावंड राजधानी किससे संबंधित रही है? तो राणा प्रताप से संबंधित रही है, उन्होंने बनाई थी। और यहाँ पर उनकी जो राजधानी वगैरह है वो यहाँ पर आप एक बार इनकी देख सकते हैं, जो मेवाड़ के शासक वगैरह हैं यहाँ पर आप एक बार अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये देखिए राजधानी और शासक, कौन से शासक ने कौन सी राजधानी बनाई थी? नागदा किसने बनाई थी, आड़ किसने बनाई, चित्तौड़, उदयपुर, गोगुंदा, चावंड, ये देखिए किसने बनाई थी, महाराणा प्रताप सिंह ने, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, सन पंद्रह सौ छिहत्तर के युद्ध के बाद अकबर ने उदयपुर का प्रशासन है वो किसको सौंपा था? आपको पता ही है, इसका राइट आंसर होगा जो आमेर का, आमेर जो वर्तमान में जयपुर आता है वहाँ का शासक जगन्नाथ जो कच्छवा था उनको इन्होंने सौंप दिया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा साक्ष्य हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की विजय को मानता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जयप्रकाश राज प्रशस्ति जग मंदिर प्रशस्ति। तो इसका डी ऑप्शन राइट होगा, ये सभी मानते हैं। निम्नलिखित में से कौन हल्दी घाटी युद्ध में महाराणा प्रताप की तरफ से युद्ध में शामिल हुआ था? इसका करेक्ट आंसर अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों तो इसका बिल्कुल जो करेक्ट आंसर होगा वो हकीम खान सूर, इसका बिल्कुल राइट आंसर है। यह क्वेश्चन अगला देख सकते हैं, इसको आप मिलान करना, डी ऑप्शन राइट होगा, एक दो तीन। अगला क्वेश्चन देखिए, हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सम्राट अकबर की सेना का नेतृत्व किसने किया था? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा मान सिंह प्रथम के द्वारा किया था। कांस्टेबल 2020 में क्वेश्चन पूछा था। यहाँ पर देख सकते हैं कि व्याख्या डी ऑप्शन, ठीक है। किस वर्ष में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था? देखिए क्वेश्चन कितनी बार पूछा था, आपको पता ही है, पंद्रह सौ छिहत्तर को हुआ था, अठारह जून के दिन। यहाँ पर इनकी व्याख्या आप देख सकते हैं। आ, अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए कि हल्दी घाटी के युद्ध को निम्न में से किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा है? इसका राइट आंसर होगा अबुल फजल। और इसके अलावा अगर बात करें जो कथन है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो प्लीज, आप सभी से रिक्वेस्ट है। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की रक्षा किसने की थी? क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पर आपको जो समय समय पर आपको बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट हम आपको लेकर आते हैं, इसी प्रकार के लेकर आते रहते हैं। तो इसका right answer option number B होगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना प्लीज, आप सभी से रिक्वेस्ट है छोटी सी। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की भील सेना का कमांडर कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा राणा पुंजा, ठीक है। चंद्रावल, भील राणा पुंजा, ये आपको पता ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वीर विनोद के अनुसार हल्दी घाटी युद्ध में मुगल सेना की संख्या कितनी थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, right answer option number A होगा अस्सी हजार। वीर विनोद के अनुसार हल्दी घाटी युद्ध में मान सिंह जो मुगल सेनापति था के अधीन अस्सी हजार सैनिक, महाराणा प्रताप के पास बीस हजार सैनिक थे, यहाँ पर उन्होंने बताया है। यानी बीस महाराणा प्रताप के पास में तो अस्सी अकबर की सेना में मान सिंह के पास में। महाराणा प्रताप के हाथी का नाम अगर आपसे पूछा जाए तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों कौन सा? ऑप्शन नंबर एक राम प्रसाद। चेतक तो महाराणा प्रताप के क्या था दोस्तों? घोड़े का नाम था, तो राम प्रसाद इसका दोस्तों क्या था? हाथी का नाम था। हाथी का महाराणा प्रताप के हाथी थे उनका लूणा, राम प्रसाद जो बंदा यूनि ने ये जो उन्होंने उसमें उल्लेख किया है। मुगलों के हाथी के नाम यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए तो मर्दाना हाथी, म से मर्दाना, म से मुगल, म से मान सिंह, ये आपको तीनों ध्यान में रखना है। म से मुगल, म से मर्दाना, म से मान सिंह का हाथी, ठीक है। हल्दी घाटी युद्ध को बंदा यूनी ने किस युद्ध की संज्ञा दी है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका गोगुंदा युद्ध, ए ऑप्शन।
पंद्रह सौ छिहत्तर को विक्रम संवत सोलह सौ तैतीस ज्येष्ठ सुदी में यहाँ पर हुआ था। बंदा यूनी ने गोगुंदा का युद्ध कहा था, अबुल फजल ने खमनोर का युद्ध कहा, कर्नल जेम्स टॉड ने मेवाड़ इतिहास में इनको थर्मोपली के नाम से भी जान लिया था। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी कहाँ पर स्थापित की थी? अभी हमने पहले ही पढ़ा था, चावंड में इन्होंने की थी। पंद्रह सौ छिहत्तर के बाद में पंद्रह सौ पिचासी में महाराणा प्रताप ने चावंड को अपनी राजधानी बनाया था, जो तीस वर्षों तक यानी सोलह सौ पंद्रह तक राजधानी मेवाड़ की रही थी। ठीक है, दिवेर की लड़ाई किस किस के मध्य हुई थी? एल एस ए दो हज़ार बाईस में क्वेश्चन पूछा था। राइट आंसर होगा option number C, Rana Pratap और अकबर के मध्य हुई थी। कौन सी लड़ाई? दिवेर की लड़ाई पंद्रह सौ बयासी। मेवाड़ का मैराथन कहते हैं, कर्नल जेम्स टॉड ने कहा था। अगला क्वेश्चन है 99 है, कर्नल जेम्स टॉड ने निम्नलिखित में से किस युद्ध को मेवाड़ के इतिहास का मैराथन के नाम से जाना था? दिवेर के युद्ध को था जो पंद्रह सौ बयासी में हुआ था। और आज के सेशन का क्वेश्चन नंबर सौ देख सकते हैं, निम्नलिखित युद्धों पर यहाँ पर आपको विचार करना है और इन युद्धों का आपको क्या बताना दोस्तों, सही काल काल के अनुसार आपको बताना, यानी सबसे पहला कौन सा लड़ा था, उसके बाद में कौन सा लड़ा था, वो आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा वो हम यहाँ पर बात कर सकते हैं। सबसे पहले अगर बात करें सारंगपुर का युद्ध, सबसे पहले एक नंबर पे सारंगपुर का युद्ध है, खानवा का युद्ध हुआ था उसके बाद में, उसके बाद में अगर बात करें तो जो हुआ था वो हुआ था अपने तीन नंबर पे हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में, दिवेर का युद्ध पंद्रह सौ बयासी में। तो ये आपका सबसे पहले तीन एक तीन एक दो तीन एक दो बी सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा युद्ध कब हुआ था यहाँ पर आप यह व्याख्या आप देख लेना, ठीक है। ज़्यादा मैं आपको टाइम नहीं ले रहा हूँ, इसीलिए आपको वीडियो को रोक करके आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसने या किसके शासनकाल में मुगल और मेवाड़ के जो महाराणा उनके मध्य चित्तौड़ की संधि हुई थी? इसका राइट आंसर होगा जहांगीर के समय। मुगल मेवाड़ संधि 1615 में किन किन के मध्य हुई थी? सी ऑप्शन है जहांगीर और अमर सिंह के मध्य। महाराणा प्रताप की मृत्यु के पश्चात निम्न में से कौन सा राजपूत मेवाड़ का शासक बना था? अमर सिंह यहाँ का शासक बना था। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किससे या किस मेवाड़ के शासक ने चित्तौड़ किले की मरम्मत करवाई थी? ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा जगत सिंह के द्वारा करवाया था। मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के द्वारा किस राजकुमारी के साथ विवाह करने के कारण औरंगजेब उनसे नाराज हो गया था? चारुमती विवाद आपने चुना ही होगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, जो किशनगढ़ के राजा थे रूप सिंह, उनकी वो पुत्री थी, आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राजपूत शासक ने विजय कटकातु की उपाधि धारण की थी? सेकंड ग्रेड में क्वेश्चन पूछा, राइट आंसर होगा राज सिंह, महाराणा राज सिंह, बी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन मराठा आक्रमण के खिलाफ हुरडा सम्मेलन से जुड़े थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हुरडा सम्मेलन। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो और चार। महाराणा जगत सिंह द्वितीय इसमें शामिल था। कौन था दोस्तों? महाराणा <clears throat> सॉरी, हाँ ऑप्शन नंबर एक इसका महाराणा जो जगत सिंह इसमें शामिल थे, जय सिंह थे इसमें जो जयपुर के थे। इसके अलावा अगर बात करें तो जो अभय सिंह थे जोधपुर के शासक, वो भी यहाँ पर आपको ध्यान में रखना। अभय सिंह, वही अभय सिंह जो आ, आपको पता ही है कौन सा हुआ था, खेजड़ली जो है ना, खेजड़ली वाला जोधपुर में, वही, ठीक है। अगला क्वेश्चन है महाराणा राज सिंह का शासनकाल, ए ऑप्शन होगा सोलह सौ बावन से सोलह सौ अस्सी, काफी लंबे तक समय तक उन्होंने किया था शासन। अगला क्वेश्चन एक सौ नौ है, राणा राज सिंह जो मेवाड़ के शासक थे समकालीन थे, किन के समकालीन थे? यहाँ पर आप इनका देख सकते हैं, ये महाराणा राज सिंह प्रथम है, सोलह सौ बावन से सोलह सौ अस्सी के मध्य रहते, शाहजहां और औरंगजेब के समकालीन माने जाते हैं, जो कि यहाँ पर इसमें ऑप्शन में शाहजहां और औरंगजेब दोनों यहाँ पर दिए गए थे। तो ये दोस्तों सेकंड ग्रेड का जो क्वेश्चन था वो क्या हुआ था दोस्तों, ये क्वेश्चन डिलीट हुआ था। इसका राइट आंसर दोनों होगा औरंगजेब और शाहजहां। सत्रहवीं शताब्दी के सिसोदिया राठौड़ गठबंधन में मेवाड़ का शासक कौन बना था? बेसिक कंप्यूटर में क्वेश्चन पूछा था दो हज़ार बाईस में, बी ऑप्शन इसका राइट होगा, महाराणा राज सिंह प्रथम। आपको ध्यान में रखना है, महाराजा राज सिंह प्रथम फर्स्ट भी इनको कह सकते हैं। हुरडा सम्मेलन जो सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में हुई थी, इनकी अध्यक्षता किसने की थी? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा जो जगत सिंह था मेवाड़ का शासक है ना, महाराणा जगत सिंह इनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। आ, सम्मेलन आयोजित हुआ था इसमें। अगला क्वेश्चन है कि सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस को हुरडा सम्मेलन किसके विरुद्ध बुलाया गया था? तो ये किसके विरुद्ध हुआ था? मराठों के विरुद्ध हुआ था। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेवाड़ की किस राजकुमारी को अठारह सौ दस में अमीर खान पिंडारी की सलाह पर जहर दे दिया गया था? वही हमने पढ़ा था कृष्णा कुमारी। कृष्णा कुमारी जो एक विवाद हुआ था इतिहास में बहुत ही प्रसिद्ध है, जो महाराजा भीम सिंह की जो वहाँ उनकी है ना, उनके साथ विवाद सुनिश्चित लेकिन विवाहपूर्ण भीम सिंह की मृत्यु हो जाने पर वो जो जयपुर का शासक था जगत सिंह द्वितीय उनके साथ में निश्चित हुआ था। फिर गिंगोली का युद्ध हुआ था कब? सत्रह सॉरी अठारह सौ सात में। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के किस महाराणा ने अजमेर दरगाह के लिए चार गांव अनुदान में दे दिए थे, भेंट में दे दिए थे? इसका राइट आंसर होगा महाराणा जगत सिंह द्वितीय। महाराणा प्रताप के किस सौतेले भाई को अकबर ने जहाजपुर की जागीर दे दी? जहाजपुर जो वर्तमान में कहाँ पर आता दोस्तों आपको पता ही है, कमेंट करके हमें आप बताइए। राइट आंसर होगा option number A, sorry option number C, Jagmal Singh. अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस युद्ध में इतिहास की सीमा में चिन्हे हुआ है? सी ऑप्शन होगा इसका एक दो ती, एक तीन और चार, यानी सबसे पहले भटनेर का युद्ध, खानवा का युद्ध, गिरी सुमेल का युद्ध और हल्दी घाटी का युद्ध, इसका ये सही क्रम है। हाँ, उस महाराणा का क्या नाम था जो केसरी सिंह बारहठ की चेतावनी चुंगटिया से इस कदर प्रभावित हो गए थे कि उन्होंने दिल्ली दरबार के लिए अपनी यात्रा रद्द कर दी थी? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा फतेह सिंह जो मेवाड़ का शासक था। आपको देख सकते हैं, इनकी व्याख्या आपको जरूर पढ़नी है, यह जो यहाँ पर आपको जो यह दिख रही है, ठीक है।
निम्न युद्धों को ध्यान में रखकर उनके सही काल जो क्रम है उनके अनुसार आपको यहाँ पर बताना है। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो तराइन का युद्ध है पहले, उसके बाद में खानवा, उसके बाद में हल्दी घाटी का युद्ध, इसके आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, शासनकाल में मेवाड़ महाराणाओं के साथ सती होने की अंतिम घटना का विवरण मिलता है। इसका राइट आंसर होगा option number D Swaroop Singh, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, यहाँ पर व्याख्या देख लेना। अगला क्वेश्चन है, देख सकते हैं इसका राइट आंसर आप एक बार निकाल लेना, ठीक है। जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ कि महाराणा राज सिंह ने मेवाड़ के किस शासक को मुगलों के विरुद्ध है वो आश्रय दिया था। इसका right answer option number B होगा अजीत सिंह। और आज के सेशन का दोस्तों हमारा ये लास्ट क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है। ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ बाईस, किस महाराणा प्रताप, हाँ किसे महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक कहा जाता है? राव चंद्रसेन, जो दोस्तों मारवाड़ के इतिहास में आपको हम अगला पढ़ेंगे। दोस्तों वीडियो को अच्छा लगा कमेंट कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी प्रकार नेक्स्ट हम वीडियो बहुत ही जल्द मारवाड़ का इतिहास, मेवाड़ का इतिहास अभी हमने ये कवर कर दिया है, उसके बाद में मारवाड़ का इतिहास, गुर्जर प्रतिहार वंश, ठीक है, जितने भी राजस्थान के इतिहास से संबंधित है वो सारा का सारा हम आपको कवर करवाएंगे। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you all guys.